गुड मॉर्निंग, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आज की हमारी इस वीडियो सीरीज पर। और सभी लोग काफ़ी टाइम से इंतज़ार कर रहे थे आज की क्लास के लिए। जैसा कि यहाँ पास आप देख सकते हैं कि पोस्टमैन क्लास के बारे में आज हम डिस्कशन करने वाले हैं और हम कुछ यह भी बताने वाले हैं कि आप अपनी पढ़ाई को एक अच्छा सा अंजाम कैसे दे सकते हैं। अच्छा सा अंजाम देने का मतलब यह है हमारा कि हम जो पढ़ाई करते हैं तो कितना पढ़ाई करें और कैसे पढ़ाई करें कि हमारी जो परीक्षा है वो निकल जाए। साउंड स्लो है, थोड़ा सा तेज हो जाएगा सर। और नेटवर्क की क्वालिटी के बारे में थोड़ा सा बताना चाहेंगे, सॉरी आप जानना चाहेंगे आपसे कि कैसे आ रही है। हमारे यहाँ पास नेटवर्क जो है ग्रीन है और लगभग इशू नहीं है इस पे। और आप लोग के पास कैसा है ये थोड़ा सा मुझे गाइड करिएगा, ठीक है। अभी आज काफ़ी लोग न्यू हैं तो उसकी वजह से व्हाट्सअप इतना मैसेज किए कि दिक्कत हो गया, मोबाइल हैंग हो गया था। तो मोबाइल हैंग हो जाने की वजह से थोड़ा सा डिफ़िकल्ट हो गया था। तो जहाँ तक मैं यहाँ पे देख चल देख पा रहा हूँ वीडियो ठीक है। गुड मॉर्निंग, नमस्ते सभी की अटेंडेंस आप सभी की लग चुकी है, बहुत अच्छा। नहीं कुछ आ रहा नीचे, नहीं कुछ आ रहा, पता नहीं क्या लिखे हैं, हमको समझ में नहीं आया आपका ये जो बात है, ठीक है। तो चलिए आगे हम देखते हैं। वीडियो नहीं चल रहा है, वीडियो क्यों नहीं चल रहा जी? यहाँ पे तो चल रहा है और वीडियो अभी हम यहाँ पे प्ले ये नहीं है, साउंड आ रही होगी। Good morning to all, Archana ji आपका मैसेज है। तो चलिए यहाँ पास हम देखते हैं, रिस्ट्रिक्टेड मोड कर देते हैं, फिर कहते हैं चालू नहीं होता, अब क्या करें इनका, ठीक है। वीडियो नहीं चल रहा है, लेफ्ट हो जाओ और फिर से ज्वाइन करो सर, ये पोस्टमैन के लिए है। पोस्टमैन सच में नहीं चल रहा, हाँ नहीं चल रहा तो आपको अगेन ज्वाइन करना पड़ेगा, अब क्या बताएं, वो कुछ मतलब प्रॉब्लम है, वो दूसरे फ़ोन में देखेंगे तो चलेगा। तो साउंड ठीक है, चलिए बहुत बहुत धन्यवाद जी। और थोड़ा सा और मैं रुकना चाहूँगा, अपने साथी अभी काफ़ी कम लोग आए हैं तो थोड़ा वो लोग भी यहाँ पे अपने साथ में आ जाएं तो बढ़िया होगा। लगभग यहाँ पे गोल गोल घूम रहा है मोबाइल पे या नहीं घूम रहा है, ये हमारा मोबाइल ही ख़राब है लगता है, गोल गोल घूमता रहता है। और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले सर अगेन अक्षय केसरी, तो आपके नहीं, आप तो सुन नहीं पाओगे, क्या बताएं आपको। ये मोबाइल में कोई फंक्शन ऑन कर दिए हैं, उसकी वजह से हमारा वीडियो नहीं चलता है, ब्लॉक कर दिए हैं। ठीक है, तो चलिए यहाँ पास सभी के कमेंट वगैरह आ चुके हैं और वीडियो भी आ चुकी है। तो अपना क्लास पहला क्लास होगा वो किसी भी टाइम शाम को करेंगे अपन। ठीक है, आज सिलेबस के बारे में बात करते हैं, क्योंकि सबसे पहले किसी भी परीक्षा को देना है, किसी भी चीज़ की तैयारी करनी है या फिर कुछ भी करना है तो उसका हमें पॉइंट पता होना चाहिए, बेसिक पता होना चाहिए। ठीक है, तो आज हम बात करने वाले हैं सिर्फ पोस्टमैन एग्जाम्स के बारे में। तो ऑलरेडी पोस्टमैन एग्जाम्स के बारे में जो सिलेबस है हमारा, तो आप सभी जानते हैं कि क्या होगा, और जो साथियों को नहीं पता उनके लिए हम बताना चाहेंगे कि पोस्टमैन सिलेबस आपको pdf के रूप पे भी हम दे देंगे, वहाँ से देख सकते हैं, या फिर कभी दिक्कत आई अगर तो ये हमारा वेबसाइट पे भी पोस्टमैन सिलेबस के बारे में सारी इन्फॉर्मेशन दी गई है। तो चलिए इसको हम click करते हैं, वहाँ आगे आपको दिखाते हैं कि कितना सिलेबस है, कितने दिन में सिलेबस कंप्लीट होगा, कैसे पढ़ाई करना है। ठीक है, तो यहाँ पे लगभग ये चलिए पोस्टमैन सिलेबस की बात की गई है यहाँ पे। तो ये पोस्टमैन का आपका सिलेबस सामने आ चुका है। वीडियो सही चल रहा है सभी तक, ठीक है सर। चलिए ठीक है, ग्रुप आपका कोई भी हो, पीए का ग्रुप है, MTS का ग्रुप है या फिर पोस्टमैन का ग्रुप है, लेकिन आज की वीडियो आप सभी को देखना चाहिए। सबसे पहले मैं आपसे यही कहूँगा, सिलेबस जानने से पहले परीक्षा में हम लोग जैसे तैयारी कर रहे हैं अपनी, तो देखिए मैं क्लास चला रहा हूँ, एक साल हो गया, ठीक है, एक साल हो गया क्लास चलाते, और इस पे अधिकतम सक्सेस कौन लोग हो रहे हैं हम वो बता रहे हैं। जो हमारी क्लास में अभी तक जुड़े हैं, हमने उनसे बात की है और उन्होंने हमें बताया है।
अधिकतम जैसे हम जिस क्लास की पढ़ाई करते हैं, मान लो आज हमने एक यहाँ पे वीडियो हमने देखी और इस वीडियो में हमने क्या देखा, क्या क्या हमने पढ़ा, इसके बारे में हमारी एक नोटबुक होगी, रफ नोटबुक, उस पर हम पूरा नोट करेंगे पॉइंट, जितने भी अच्छे अच्छे पॉइंट हैं हम सब पॉइंट को नोट करेंगे। पॉइंट करने से ये होता है कि हमें वो सारी चीज़ें याद हो जाती हैं और हमें ये पता होता है कि हम किस चीज़ को कहाँ पे लिखे हैं, और लिखने से काफ़ी चीज़ याद भी होता है, आप सभी को पता है। तो आप सब लोग जैसे हमारी क्लास वन चलेगी, टू चलेगी, थ्री चलेगी, ऐसे डेली डेली चलेगा। अब वो क्लास आपकी चाहे तो पीए क्लास हो, MTS क्लास हो, या फिर कौन सी हो, पोस्टमैन की आपकी, ठीक हो, कोई भी क्लास हो, तो इसमें सारे चीज़ में आपको यही रूल फॉलो करना है। अब यहाँ पे अलग अलग टॉपिक, मैथ वगैरह काफ़ी सारा चीज़ है, तो हम दिखाते हैं। जैसे कि यहाँ पे फर्स्ट में है ऑर्गेनाइजेशन ऑफ डिपार्टमेंट, तो हम इसको पढ़ना चालू करते हैं ऑर्गेनाइजेशन ऑफ डिपार्टमेंट को। तो यहाँ पे इससे रिलेटेड जितने भी पॉइंट हैं, तो आपका एक रफ रफ नोटबुक होगा। तो इस रफ नोटबुक में आपको एक टॉपिक डालना है क्लास वन का, ऑर्गेनाइजेशन ऑफ डिपार्टमेंट, ठीक है। ये आप यहाँ पे टाइप टॉपिक डाल दिए हैं। इसके नीचे आपको अपने नोट्स में यहाँ पे पूरा उसके बारे में लिखना है, ठीक है, कि कब शुरू हुआ, कैसे चालू हुआ, क्या होता है, किस तरह से काम करता है, अपना डिपार्टमेंट पूरा लिखेंगे हल्की हल्की लाइनों में, ठीक है, छोटी छोटी लाइनों में, एक अच्छे तरीके से आपको जो समझ में आए उस तरह से लिखेंगे। और इसके बाद आगे आपको क्या करना है, इसका जो एमसीक्यू क्वेश्चन बनता है तो क्वेश्चन लिखिए, उसका उत्तर एक वाक्य में लिखिए, क्वेश्चन लिखिए अगला, उत्तर एक वाक्य में, क्वेश्चन आंसर क्वेश्चन आंसर, ये नोटबुक में जरूर नोट करिएगा। इसका पेज पलटाएंगे, अगला पेज आएगा, ठीक है। जब हमारा क्वेश्चन खत्म हो जाएगा तो हम वहाँ पे दो पेज छोड़ देंगे। जैसे हम जितना क्लास कराएंगे तो उसमें अब अगला टॉपिक आपको डालना है टाइप ऑफ पोस्ट ऑफिस, ठीक है, टाइप ऑफ पोस्ट ऑफिस डालना है, तो उसके पहले ये दो पेज आपका खाली रहेगा, ठीक है। खाली क्यों रहेगा, क्योंकि ऑर्गेनाइजेशन ऑफ डिपार्टमेंट जब आप पढ़ चुकेंगे, इसके बाद फ्यूचर में कभी आपको फिर लगेगा कि एक पॉइंट हमारा ऐसा था कि जिसको हमने यहाँ पे नहीं लिखा है, अब हमें लिखने की ज़रूरत है, आप यहाँ पे फिर से लिखोगे। अब जो कभी मैं अधिकतम दिक्कत यह भी आती है क्लास के टाइम पे कि हम लोग जब पढ़ाई कर रहे हैं तो पढ़ाई करते करते फिर हमारा जो नोट्स है, हम नोट्स नहीं बनाए हैं, हमारे पास सिर्फ वीडियो है, वीडियो लेक्चर है, या हमारे पास सिर्फ पीडीएफ फाइल है, घर पे है, मोबाइल है, मोबाइल का क्या भरोसा, कभी पानी में डूब गया, कभी गिर गया, कभी छोटे बच्चे लेके फाइल डिलीट कर दिए, या फिर मोबाइल हैंग हो गया तो आपका पूरा क्लास का वीडियो, पूरा पीडीएफ फाइल चला जाता है, भाग जाता है। फिर आप लोग को काफ़ी दिक्कतें हो जाती हैं कि मुझे रिसेंड कर दीजिए। मैक्सिमम लोगों का यही प्रॉब्लम होता है कि हमारी वीडियो डिलीट हो गई है, प्लीज़ आप मुझे रिसेंड कर दो। लेकिन यदि आप खुद से डेली डेली का एक नोट्स बना लेंगे, अपना पढ़ाई कर लेंगे, तो ये आपका फ्यूचर के लिए हो जाएगा और कभी आपको ऐसी रिक्वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब मान लीजिए हमको आप बोले हैं, हम यहाँ से आपको पास भेजे भी हैं, लेकिन हम उतना नहीं भेज पाते हैं क्योंकि हमको भी याद नहीं रह जाता है कि हम कितनी फाइलें आपके पास पहले भेजे हैं और मुझे कितना भेजना है। और मैं पुराने व्हाट्सएप पे चैटिंग पे जाता हूँ, ऐसे सिलेक्ट करता हूँ बहुत सारा और एक साथ में भेजता हूँ, तो कहीं कहीं वो रुक जाती हैं, कुछ भी हो जाती हैं, ऐसा बहुत कुछ होता है। ठीक है, पीए का ग्रुप है तो पीए का ग्रुप, पीए का ग्रुप है तो वही है, समझ सकते हैं आप जी। प्रणाम सर सभी को। ठीक है, यहाँ पे समझ गए होंगे। तो चलिए अब हम बताते हैं आपको। अब इसके बाद में हमारा दूसरा टॉपिक आता है क्या, टाइप ऑफ पोस्ट ऑफिस। ठीक है, ये जो पहला पार्ट है इसमें पेपर वन जो होगा सिक्सटी मिनट का है, इसमें देख सकते हैं मैक्सिमम मार्क कितने हैं, सौ हैं। क्वेश्चन कितने आपके यहाँ पे हैं देख सकते हैं, क्वेश्चन पचास क्वेश्चन हैं, इस पे पचास क्वेश्चन आएंगे जो कि कितने के होंगे, दो नंबर के क्वेश्चन होंगे। ठीक है, यहाँ पे देख सकते हैं टाइप ऑफ पोस्ट ऑफिस है, बिजनेस आवर है, काम के घंटे कितने हैं, payment of postage stamp and stationery, इससे रिलेटेड आपको पढ़ाई करना है। ये सारा आपका किस पे मिलेगा, post office guide part one में मिलेगा। Post office guide part one में ये सारा जितना इस पे सिलेबस दिया गया है, ठीक है, इतना दूर तक ये पूरा आपका मिलेगा। पीए वाले एग्जाम पे भी पढ़ेंगे, MTS वाले में भी पढ़ेंगे, MTS में थोड़ा सा कम है लेकिन पीए में इसका पूरा का पूरा है। ठीक है, और आपको क्या देखना है इसके साथ ही, general rule in to packing sealing and posting manner of fixing postage stamp, इसमें सार दो तीन क्लॉज का एक साथ में दे दिया गया है। ठीक है, मेथड ऑफ एड्रेस है, post box and post bag जो आपका पचपन छप्पन नंबर क्लॉज में है पोस्ट ऑफिस गाइड पार्ट वन की। डिलीवरी ऑफ मेल है, रिफ्यूजल ऑफ पोस्टल आर्टिकल है, payment of money order, redirection, ठीक है, इंट्रक्शन, रीडायरेक्शन, एड्रेस चेंज, यहाँ पे सारा कुछ देख सकते हो। तो आपका जो पोस्ट ऑफिस गाइड है इसमें से ये सारे टॉपिक आने वाले हैं और ये आने वाला है आपका तीस क्वेश्चन इससे आएंगे। और आगे आप बढ़ेंगे, अगर इस पे देखेंगे जो आपका पोस्टल मैनुअल वॉल्यूम है तो ये वॉल्यूम आपका पाँच है, इससे दस प्रश्न आएंगे। कौन कौन से टॉपिक आएंगे, टॉपिक बहुत कम है, यहाँ पे देख सकते हैं। ठीक है, डिफिनीशन आएगी इससे। ठीक है, head sub and branch post office, mail bag है, फेस एंड फेसिंग है, बीट है, कैंप है, corresponding, late letter and to late letter, miss and and misdirected article, ये सारा कुछ यहाँ पे है।
इसके साथ ही यहाँ पे आप अगर आगे बढ़ेंगे तो पोस्टल मैनुअल वॉल्यूम फाइव है, सॉरी सेवन, सॉरी ये सेवन नहीं सिक्स है, और सिक्स में आपका ये पार्ट थ्री है और इसके साथ ही सेवन है। तो सेवन का भी थोड़ा सा देखना, देखिए इस पे सिक्स में काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे क्लॉज दिया गया है और जिससे कि पाँच क्वेश्चन पूछा जाएगा। और इसी तरह से यहाँ पे सेवन पे हम देख सकते हैं, सेवन पे भी है और यहाँ भी पाँच क्वेश्चन पूछा जाएगा। ये पूरा अपना कंप्लीट हो जाता है सौ नंबर का। पार्ट टू हमारा इस पे आता है जिसपे कि मैक्सिमम मार्क्स जो है पचास है, ठीक है। और यहाँ पे आप देखेंगे जीके अपना आएगा, जनरल नॉलेज आएगा, इस पे इंडियन जियोग्राफी होगी, सिविक्स होगा, ठीक है, जनरल नॉलेज होगा, Indian culture and freedom struggle, ethics and moral study. ये दस नंबर का क्वेश्चन हो गया आपका। मैथमेटिक्स का क्वेश्चन हो गया यहाँ पास, ठीक है। मैथमेटिक्स में ये सिक्सटी एट यहाँ पे गलत टाइप है थोड़ा, तो यहाँ पे आपके जो टाइप टॉपिक है मैथ के ये सारे दिए गए हैं कि बोर्ड मास हो जाएगा पहला, परसेंटेज, प्रॉफिट लॉस, और ये जो जीके और मैथ है तो आपका सभी एग्जाम्स पे है ये, है ना। ये पार्ट टू जो है सबका सेम है, MTS का हो, पोस्टमैन का हो, पीए का हो, सभी का सेम है। थोड़ा MTS और पोस्टमैन में मैथमेटिक्स जो है थोड़ा इजी हो जाता है और पीए वाले एग्जाम में थोड़ा सा हार्ड हो जाता है। तो ये जो टॉपिक है आपका, सारे टॉपिक सेम है, ठीक है। आगे इस पे बढ़ेंगे तो यहाँ पास पेपर टू की अगर बात की जाए, ठीक है, तो इस पे क्या है, मैक्सिमम मार्क्स पचास पचास नंबर का आता है। ये भी आपका सभी का सेम होता है जो पेपर टू है, जिसपे कि इंग्लिश से हिंदी, हिंदी से इंग्लिश वाले चीज़ आते हैं और इसके साथ में एक लेटर लिखना होगा, एक पैराग्राफ इसे। और ये चीज़ आप सभी को पता भी है, ऐसा नहीं है कि हमारे साथ में जितने लोग जुड़े हुए हैं तो किसी को पता ना हो। और इसके साथ में इसमें डाटा एंट्री का स्किल टेस्ट होता है, ठीक है। तो यही है यहाँ पे जो पीडीएफ हमारी, हम पीडीएफ पे भी दिखाना चाहते हैं। पीडीएफ हम आपके ग्रुप पे भी भेज देंगे, तो आप वहाँ से भी इसको अच्छी तरह से देखिएगा। और आपकी जो नोटबुक होगी उस पर शुरू में ज़रूर नोट करना, ठीक है। ये चल क्यों नहीं रहा है, म्यूजिक ओनली पीए की तैयारी भी होगी। देखिए हमारा बैच चलने वाला है, उस पर हम पोस्टमैन के सिलेबस के बारे में बता रहे हैं, आपकी पीए की क्लास भी होगी, MTS की भी होगी, सारे कुछ की होगी। थोड़ा सा आप वेट करें। अब ये है कि अभी हम पोस्टमैन के बारे में बात कर रहे हैं तो और पीए के बारे में यहाँ पे बताएंगे। तो ये थोड़ा सा डिस्टर्ब कर दिया गया था, यहाँ पे फ़ोन आ गया तो उसकी वजह से क्लास हमारी कैंसिल हो गई थी थोड़ा सा, तो वो नहीं होने वाला है। हम यहाँ पे pdf फाइल में दिखाने वाले हैं आपका जो ये पीए वाला हो गया। तो लगभग आप सब लोग समझ ही गए होंगे कि क्या क्या सिलेबस अपना क्या है, ठीक है। तो अगर और कुछ जानकारी लेना है आपको सिलेबस से रिलेटेड या किसी और चीज़ से रिलेटेड तो हम बता देंगे, अभी आप हमसे कमेंट में पूछ सकते हैं, ठीक है। और आपका अगर ये ठीक से देखा जाए कितने दिन का कोर्स है, यदि आप भी थोड़ा मेहनत करेंगे हमारे साथ में तो अपना कोर्स बहुत जल्दी कंप्लीट हो जाएगा। पीए का सिलेबस शेयर करें जी, कर देंगे, ठीक है। सिलेबस सभी का शेयर कर देंगे, जिस ग्रुप पे आप हैं सारे का सिलेबस अलग अलग हम शेयर कर देंगे आपके पास, तो आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो ये आपकी pdf फाइल इसकी हम भेज देंगे, आप इसको देख पाएंगे कि आपका सिलेबस क्या है, कैसे है और क्या है। यहाँ पास कमेंट कमेंट तो अभी कुछ नहीं है, बाकी और कुछ जानकारी अगर चाहिए तो बता सकते हैं। और काफ़ी लोग हमारे साथ नया ज्वाइनिंग किए हैं, उन सभी को सर मैं अभी ज्वाइनिंग तीन मंथ हुए हैं। अच्छा, अभी इतना मैसेज करने ज़रूरत नहीं, आपका मैसेज हम देख लिए हैं। अभी आपका पहला महीना यदि आप पढ़ाई करना चाहते हो तो पढ़ सकते हो, बाकी इतना भी हार्ड सिलेबस नहीं है, आप एक साल बाद भी पढ़ सकते हो, ठीक है। अभी आप इंजॉय कर सकते हैं। ऐसे ही नॉर्मल यूट्यूब पर काफ़ी सारे वीडियो हैं आपके लिए, वहाँ आप देख करके उन सारे वीडियो को रीड कर सकते हो, ठीक है। और जो साथी अभी हमारे साथ में नहीं जुड़े हैं उनके लिए हम बता दें कि अभी तो हमारा सिलेबस के बारे में बात की गई थी, अगर कांटेक्ट करना चाहते हैं तो ये हमारा नंबर है, इसमें से हमारे साथ ज्वाइन हो सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़ा सा दिक्कत आ गई है, हमारा जो वीडियो है प्ले नहीं हो रहा है।
कुछ दिख रहा है आप लोग को, क्या नहीं दिख रहा है, कैसे थोड़ा यहाँ पे हमको समझ में नहीं आ रहा है ये चल किस तरह से रहा वीडियो। ये हमेशा डिस्टर्बिंग डिस्टर्बिंग होता रहता है। चल रहा है, चल रहा है, हमको लगा बंद हो गया वीडियो। ज्वाइन, हाँ जी, ज्वाइन वाला पेज से अटक गया, अभी क्लियर हुआ। फ़ोन वगैरह क्या क्या कर देते हैं लोग बाग फ़ोन में ही। अब मुझे एक अलग फ़ोन लेना पड़ेगा जिससे कि सिर्फ वह आपका क्लास चले और कोई ना हो अलग चीज़, उसमें फ़ोन वगैरह आ जाते हैं, काफ़ी दिक्कतें हो जाती है। तो एक फ़ोन हमारा ऐसे रहेगा जिस पे सिर्फ क्लास के लिए रहेगा फ़ोन, तो दिक्कत नहीं होने वाली है। चलिए ठीक है, ज्वाइन तो और आगे यदि आपके कुछ सवाल जवाब कुछ भी हैं तो बता सकते हैं। मैथमेटिक्स, अब हाँ यहाँ पे मैथ की जो क्लास लगेगी तो मैथ की क्लास आपकी एक साथ लगेगी सभी की, जितने भी लोग हैं ये MTS में जो हैं, ठीक है, PA में जो हैं और किसमें, पोस्टमैन में, आप सभी का एक साथ मैथ का क्लास होगा, एक ही टाइम पे होगा, शाम को होगा सात बजे से आठ बजे। कल अधिकतम लोगों को हम ये बताए थे, सॉरी ये आठ से नौ टाइम है आपका, आठ से नौ टाइम है। कल अधिकतम लोग मुझे मैसेज किए कि मॉर्निंग जो है, सुबह जो है, मॉर्निंग में हम किसकी क्लास कराएं, मॉर्निंग में हम डीओपी की क्लास कराएं और शाम को मैथ की क्लास कराएं। इसलिए मॉर्निंग का जो टाइम है सात से आठ बजे होगा आपका, ठीक है। और शाम का जो टाइम है वो टाइम हम रखेंगे नौ से आठ से नौ ही रखेंगे, ठीक है। तो जैसा आप लोग को सही लगे तो मुझे अभी बता भी सकते हैं। चलिए ठीक है फिर।
और कोई अगर आपके पास अभी सवाल हो तो कर सकते हो। गुड मॉर्निंग विकास सर, सभी को गुड मॉर्निंग। टाइम सही है, टाइम सही है तो कोई दिक्कत ही नहीं है फिर। बस थोड़ा ये है कि जैसे हम अपना टाइम देंगे, देखिए हमें टाइम देना पड़ेगा, पीए क्लास का टाइम देना पड़ेगा, MTS का देना पड़ेगा, डीओपी में तो अलग अलग हमको टाइम देना पड़ेगा। बस एक बार मैनेज करेंगे हम, क्योंकि मैथ जो मैथ जीके है ये सबका सेम है, और जब सेम है तो फिर हम लोग एक साथ पढ़ सकते हैं, कोई इशू उस पर नहीं आएगा, है ना, ऐसा ही है कुछ। तो चलिए फिर ठीक है सर, अच्छी बात है कि आप सभी लोग हमारे साथ में एग्री हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और मुझे यही आशा थी आप सभी से कि दो क्लास हम पढ़ेंगे, डीओपी सुबह पढ़ेंगे। देखिए सुबह पढ़ने में ये है कि जैसे देखिए शाम को नेटवर्क बहुत प्रॉब्लम करता है, तो मैथ में दिक्कत नहीं होगा, आप नहीं पढ़ेंगे फिर आगे पीछे कुछ ना कुछ तो पढ़ ही लेंगे, बाकी उस पर दिक्कत नहीं होगी। गोल गोल घूम रहा क्या? यहाँ पे तो सही वीडियो चल रहा है सर, आपके पास जैसा भी कंडीशन है मुझे नहीं पता, बट यहाँ डाटा जो है क्लियर है अभी हमारा जो चल रहा है, गोल गोल नहीं घूम रहा है। अरविंद सर आपके फ़ोन में घूमने लगा शायद। मॉर्निंग में नहीं उठा जाता <laughs> क्लास, हाँ क्लास रूटीन में रहेगी। थोड़ा उठा तो हमें भी नहीं जाता है, बट अब अलार्म वगैरह लगा करके और तैयार होके आएंगे। और इसके साथ में आठ नौ दोनों टाइम कर दें, आठ से नौ, आठ से नौ दोनों टाइम करने में ये दिक्कत ये होगी चंदनपुरी सर कि मैक्सिमम साथी हमारे जो हैं तो नौ आठ से नौ खाना वाना खाते हैं सुबह में, फिर ये ऑफिस जाना पड़ता, थोड़ा दूर रहता है, ऑफिस जाने लगते हैं तो फिर ये दिक्कत हो जाएगा। ठीक है, तो सात से आठ जो हमारा सुबह का टाइम है इतने में मैनेज हो जाता है। आप सुबह जल्दी उठ जाइए, छः बजे उठ जाइए, बहुत ज़्यादा हम कष्ट नहीं देंगे आपको सुबह उठने के लिए। एक घंटे में आप फ्रेश होइए, थोड़ा चाय नाश्ता कीजिए, बैठिए यहाँ पे एक घंटा, साथ में जो भी चले जैसा भी चले। उसके बाद आप इस क्लास को लेने के बाद टाइम है अगर आपके पास तो एक बार आप उसके बाद नोट करें कॉपी में तुरंत, यदि नहीं है तो आप ऑफिस जा सकते हैं। और ऑफिस वगैरह जाते हैं तो अगर वहाँ भी टाइम वगैरह मिले तो आप कॉपी वगैरह एक रख सकते हैं छोटी सी, और वहाँ भी आप पढ़ाई अपनी कंटिन्यू रख सकते हैं।
सात आठ ही सही है। चलिए ठीक है, शाम को ही, शाम को लगवा लें। शाम शाम को नेटवर्क में बहुत दिक्कत आती है सर, तो वो दिक्कत हो जाएगी। शाम को हम लोग परेशान हो जाते हैं। जैसे एक क्लास चली सात से आठ, अगर हम सुबह शाम को चलाते हैं, फिर आठ से नौ चलाते हैं। तो चलिए देखते हैं, दो तीन दिन अब पहले हम इस तरह से मैनेज करते हैं, सुबह और शाम, सुबह शाम, और एक दिन बीच में ऐसा लेंगे कि दो घंटे अगर कंटिन्यू ये चल पाता है हमारा। वैसे जहाँ तक है कि चलता नहीं है, टाइम ठीक है। चलिए फिर <laughs> खाना भी बनाना पड़ता है, ये तो सभी का काम है। तो लगभग ठीक है, पोस्टमैन और पीए MTS syllabus हम आप सभी के ग्रुप पे भेज देते हैं और बताते हैं। चलिए ठीक है, धन्यवाद सभी का कि आपने इतना समय दिया हमारे साथ अभी तक जुड़े रहने के लिए। वैसे वीडियो बहुत बढ़िया चली है आज, कहीं अटका नहीं है, तो मुझे अच्छा लगा कि वीडियो बढ़िया चल रही है। नहीं तो फिर वो गोल गोल घूमने वाला जो नाटक है इस तरह से घूमता है, वो मज़ा नहीं आया करता है। तो हमारे नए साथियों से रिक्वेस्ट है, या फिर आपके कोई साथी हैं आसपास जो जुड़ना चाहते हैं अभी बता सकते हैं। अभी हमारी पहली वीडियो जो है ऑर्गेनाइजेशन ऑफ डिपार्टमेंट की, वो जल्द अपलोड होने वाली है, तो सब साथ में जुड़ जाएंगे। एक बार फिर से कॉन्टैक्ट नंबर के बारे में बताएं तो ये नीचे पट्टी में चल रहा है, या फिर तिरासी उनचास डबल जीरो इक्यासी नवासी। अधिक बहुत ज़्यादा क्या होता है कि हमारी क्लास दस दिन चल जाती है या फिर पंद्रह दिन चल जाती है, फिर आते हैं तो मज़ा मज़ा नहीं आ पाता उन लोगों को उतना। मज़ा इसलिए नहीं आ पाता कि हम इनके पास वीडियो तो भेज देंगे, बट लाइव वीडियो होती है और लाइव वीडियो लाइव टाइम पे ही देखने में मज़ा आता है, बाद में मज़ा नहीं आता है। पोस्टमैन के लिए रिजर्वेशन मिलता है पीए के लिए। हम्म हम चाहते थे कि सुबह पाँच से छः और शाम पाँच से छः, लेकिन अरे इतना इतना कष्ट हो जाएगा हमको, उठ नहीं पाएंगे सुबह, हम सुबह उठ नहीं पाएंगे। <laughs> दिमाग हमारा गोल हो जाएगा, ऊपर चला जाएगा सब। तो चलिए सर और मैडम जितने भी लोग हैं, हम अपनी वीडियो बंद करते हैं और आगे की वीडियो हम तैयार करते हैं, आप सभी के साथ आते हैं। और आप सभी लोग नोटबुक ज़रूर बनाना, ठीक है। मैं आप सभी से पूछता रहूँगा नोटबुक के बारे में कि आपका नोटबुक कितना हो गया है, हमें ज़रूरत पड़ेगी तो हम उसका फ़ोटो भी मंगा कर चेक करेंगे कि आप कितना सही लिखे हैं, कितना गलत लिखे हैं, तो भी हम चेक करेंगे। और नोटबुक बनाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हम एक साल से कोचिंग चला रहे हैं, ठीक है। और अधिकतम लोगों का यही कहना था जब वो पास हो गए तो हम पूछे कैसे कैसे क्या करते थे, वो बताया कि सर ऐसे ऐसी बात थी कि हम एक नोटबुक बनाए हुए थे और फिर जब जल्दी जल्दी में पढ़ना होता था अपनी कॉपी खोलते थे और हमें पता रहता था कि हम कौन सी चीज़ कहाँ पे लिखे हैं, तो उसको हम देख करके उसको पढ़ लेते थे। और वीडियो वगैरह में, पीडीएफ वगैरह में क्या हो जाता है कि फिर ढूंढना पड़ता है, इस पीडीएफ फाइल को हम खोलेंगे पता चला इस पर नहीं है, फिर दूसरी सर्च करके खोलेंगे, तीसरी खोलेंगे, वो दिक्कत होती है। इसलिए यदि आपके पास बुक वगैरह है, ठीक है, बुक है तो अच्छी बात है, बुक में बुक छापने वाले ने बुक लिखी है, लेकिन आप अगर अपने से लिखेंगे तो फिर वो ज़्यादा बेटर होगा। थोड़ा सा आप ज़रूर कष्ट करना, और कष्ट का ही पर, जो फल है ये मीठा रहेगा। तो चलिए ठीक है, शाम वाला थोड़ा जल्दी क्लास होता तो अच्छा होता। चलिए सर मैनेज करता हूँ मैं कि हम सात बजे से क्लास, सात बजे ठीक रहेगा, सात से आठ, बट अभी दो तीन दिन चलाते हैं, उसके बाद चेक करेंगे। अगर हमारा क्लास इतना टाइम में बढ़िया से प्ले हो जाता है तो एक घंटा दे देंगे, हमें कोई आपत्ति नहीं है, ठीक है। आप लोग कहेंगे तो हम बारह बजे रात को भी क्लास चला देंगे, ठीक है, बारह ए एम भी चला देंगे, लेकिन ये है कि हम सभी लोग अगर उतना टाइम देख सकें तो। संडे टेस्ट का रिजल्ट शो करें, संडे टेस्ट का रिजल्ट हूँ दो घंटे तो हो ही जाएगा। मैथ का क्वेश्चन अपना ख़त्म नहीं होगा तो दो घंटे हो जाएगा, ऑटोमेटिक हो जाएगा। चलिए मैथ आपके रिजल्ट आपके सामने ही दिखाते हैं, थोड़ा ओपन हो जाए फॉर्म। देखिए देखते हैं कि टॉप कितने कितने लोगों ने टॉप किया हुआ है संडे वाले एग्जाम्स पे। ओपन हो जाओ यार, बहुत कम लोग ही एग्जाम दिए हैं, काफ़ी सारे लोग हैं अपने साथ में, लेकिन 58 मेंबर ही यहाँ पे सबमिट किए हैं। और इनका जो स्कोर है, रेंज जो गया है कितना है, मीडियम है तिरालीस पॉइंट सौ, पच्चीस सौ, इस तरह से है। हमारे किसी एक साथी का सौ नंबर आया है, सौ में सौ, क्या बात है। और सबसे कम आया है सैंतालीस, यहाँ पे देख सकते हैं। चलिए इस पे नाम देखने का प्रयास करता हूँ मैं आप सभी के सामने कि हमारे कौन से साथी का सौ में सौ आ गया है। लगभग मुझे पता है कि आप कौन हैं, लेकिन सबके सामने हम प्ले कर रहे हैं। अंठावन लोग का ही नाम है। चलिए इस पे जो भी है हम दिखाने का प्रयास करते हैं आपको। थोड़ा जूम हो जाता तो बढ़िया होता। जूम कहाँ से होगा? यहाँ से होगा। ठीक है, लगभग दिख रहा होगा आपको। श्रीकांत मांझी, अविनाश, अविनाश जी आपका है, सौ में सौ है आपका, बढ़िया है स्कोर यहाँ पे देख सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे देवेंद्र जी हैं, सुरेंद्र जी हैं अड़तालीस, सभी का नाम है। किरण आपका चालीस में सौ है, रोशन सर आपका छाछठ है, सालू पुष्पराज छिहत्तर नंबर, रूपाली मैडम आपका छिहत्तर नंबर आया है, अच्छा स्कोर है। और आगे देखते हैं मैक्सिमम किसका है, सौ में सौ इनका हो गया। और आगे देखते हैं जो थोड़ा सा ज़्यादा नंबर पे हैं, चौरासी नंबर दिलीप कुमार सर, चौरासी नंबर है आपका। चलिए बहुत अच्छा स्कोर है आपका भी। और यहाँ देखते हैं सेवेंटी नंबर है आपका रतुल भाई जी, बहुत बढ़िया सर, आप भी मेहनत किए हैं लेकिन थोड़ा कम किए हैं। और श्रीकांत अरविंद यहाँ पे सेवेंटी टू नंबर पे हैं, सेवेंटी टू नंबर इनका आया है, काफ़ी कम स्कोर आया है यहाँ पे। पुष्पेंद्र कुमार, पुष्पेंद्र कुमार जी आप कौन हैं जी? हमारी क्लास पे हमारे ही नाम से हैं और इतना कम स्कोर है आपका, थोड़ा मेरे नाम को ध्यान में रख के कीजिएगा। ठीक है, काफ़ी कम नंबर भी आया, सत्ताईस नंबर है यहाँ पे, तो काफ़ी ज़्यादा पढ़ना पड़ेगा आप सभी को। देखिए बत्तीस नंबर तुमपा दास जी आपका बत्तीस नंबर है, इतने नंबर में कुछ नहीं होने वाला है। और सोनी, सोनी कुमारी आपका कमेंट भी यहाँ पे आ रहा है, फोर्टी नाइन नंबर है जो कि इतना है। और किसका नंबर बताएं, काफ़ी कम नंबर है, मेहनत आप लोग की कम है।
तो इसीलिए हम कहते हैं, देखिए इतना ज़्यादा हार्ड क्वेश्चन भी नहीं था, आप सभी जानते हैं। पचपन नंबर प्रमोद सर आपका तो है ना यहाँ पे, कुलदीप जी आपका फिफ्टी परसेंट आया है और यहाँ पे फिफ्टी परसेंट वाले भू-, भुवेंद्र कुमार हैं। चालीस नंबर मनीष कुमार तिवारी, मनीष सर आपका चालीस नंबर बहुत कम है। सोहन जी आपका पैंसठ है। दीप्ति राजन सर क्या है ये सब, बहुत कम नंबर ला रहे हैं आप, थोड़ा सा ध्यान में रखें इस चीज़ को। पांडुरंग जी, प्लेजा कुमारी, चलिए हो गया, ठीक है। यहाँ पे हम देख लिए सभी का जिनका भी जैसा है। और अब हम मिलेंगे अगली क्लास के साथ में शाम को। शाम को मैथ की क्लास होगी आज, तो आप सभी यहाँ पे आपका मैसेज आ रहा है नीतीश कुमार सर, मैसेज काफ़ी टाइम से आप कर रहे हैं शायद, कि कोई बताओ पोस्टमैन कहाँ गया, पोस्टमैन के बाद कितना टाइम लगता है पीए में, पोस्टमैन के लिए क्या रिजर्वेशन मिलता है। हाँ चलिए, बहुत अच्छा क्वेश्चन है आपका। यदि आप पोस्टमैन बन जाते हैं, ठीक है, पोस्टमैन के बाद आपको पीए क्लास, पीए, पीए में जाना है, प्रमोशन लेना है, तो यहाँ पे आप जीडीएस है, जीडीएस है, जीडीएस से आपको पीए में जाने के लिए पाँच साल लगेगा। पोस्टमैन से पीए में जाने के लिए आपको तीन साल लगेगा, ठीक है। यदि दो बंदे एग्जाम दे रहे हैं, एक बंदा पीए वाला है, एक बंदा जीडीएस वाला है, दोनों लोग परीक्षा दे रहे हैं, तो सबसे पहले रिजर्वेशन मिलेगा, प्राथमिकता दी जाएगी पोस्टमैन को, इसका पहले चयन होगा, इसके बाद में जीडीएस का होगा, ठीक है। तो लगभग आप समझ गए होंगे कि यहाँ पे आपका जो सवाल है ये क्या चीज़ है। देखिए मैथ का टाइमिंग जो है हमारा एक है, और हमारा मैथ कहाँ तक कंप्लीट हुआ, कितना हुआ, हम सब भूल गए हैं। फिर से शुरू से क्लास चालू करेंगे मैथ का, ताकि सीरियल से रहे आपका क्लास, सीरियल नंबर से रहे और आप सभी इसको अच्छे से समझ पाएँ, ये रहेगा। और चलिए, अगर आपके पास कोई और सवाल है तो आप मुझे मैसेज ज़रूर कर देना, ठीक है। यहाँ पे कॉल वगैरह काफ़ी आ रहे हैं, मैं काफ़ी टाइम से कट कर रहा हूँ, और मैं मिलता हूँ आपसे क्लास पे व्हाट्सएप पर। तब तक के लिए आप सभी अपना ख्याल रखें और अच्छे से रहें, खुश रहें, मस्त रहें। धन्यवाद, थैंक्स।